ED और IT Department का आना तब होता है जब PMLA prevention of money laundering act का मामला बनता है और इस सरकार के आने के बाद यदि सरकार खुद कार्रवाई करे तो इस प्रकार की corruption को रोका जा सकता है। मगर सरकार खुद corruption में जब लिप्त है, शराब में जब खुलेआम 2000 करोड़ से ऊपर का घोटाला हो रहा है, दुकान में अवैध शराब सरकारी दुकान में बेची जा रही है, कोयले में 25 रुपया प्रति टन की अवैध वसूली पूरे सार्वजनिक रूप से हो रही है, लोगों को बच्चे बच्चे को मालूम है, तो जब इस प्रकार के हजारों करोड़ का लेन देन खुलेआम सरकार के संरक्षण में हो रही है, पुलिस के संरक्षण में हो रही है, तो फिर इस प्रकार की एजेंसी IT Department या Enforcement Directorate के लोग ED के की कार्रवाई हु, हुई है और इसमें अकेले ED की कार्रवाई नहीं हुई, इन्होंने प्रमाण दस्तावेज प्रस्तुत किए हैं, तेरह हजार पेज के प्रमाण न्यायालय में प्रस्तुत हुए हैं। इनके दो दो सीनियर आईएएस अधिकारी सात सात महीने से जेल के अंदर हैं, जमानत नहीं होगी। अघोषित रूप से इनके डेढ़ डेढ़ सौ करोड़ की संपत्ति जब्त होती है। और स्पष्ट रूप से कोयले का तो मामला बड़ा साफ है, यानी कोयले में पच्चीस रुपये प्रति टन लेने की शुरुआत कैसे हुई, जो डीओ ऑर्डर जारी होता है, डिस्पैच ऑर्डर जिसको कहते हैं कोयले की निकासी के लिए, हमने उसको ऑनलाइन किया था। सरकार के बदलते ही भूपेश जी के आते ही इसको ऑफलाइन कर दिया। लोगों को जाके वहां पे एप्लीकेशन लगाना पड़ता था और पच्चीस रुपया प्रति टन देना पड़ रहा है। और ये ऑफलाइन करने के सबूत के साथ ये तय हो गया कि नीतिगत फैसले जो किए गए हैं, डायरेक्टर अकेला निर्णय नहीं ले सकता जब तक मुख्यमंत्री का विभाग में मुख्यमंत्री का हस्तक्षेप नहीं होगा। तो इस प्रकार के corruption, नीति और नियत दोनों खराब है सरकार की, और इसलिए वो चाहे IT Department हो या ED हो, कार्रवाई कर रही है और प्रमाण के साथ दस्तावेज प्रस्तुत किया है। हाँ, सरकार को जमानत के प्रमुख लोगों को जमानत भी नहीं मिल पा रहा है। ED और IT Department का आना तब होता है जब PMLA prevention of money laundering act का मामला बनता है और इस सरकार के आने के बाद यदि सरकार खुद कार्रवाई करे तो इस प्रकार की corruption को रोका जा सकता है। मगर सरकार खुद corruption में जब लिप्त है, शराब में जब खुलेआम 2000 करोड़ से ऊपर का घोटाला हो रहा है, दुकान में अवैध शराब सरकारी दुकान में बेची जा रही है, कोयले में 25 रुपया प्रति टन की अवैध वसूली पूरे सार्वजनिक रूप से हो रही है, लोगों को बच्चे बच्चे को मालूम है। तो जब इस प्रकार के हजारों करोड़ का लेन देन खुलेआम सरकार के संरक्षण में हो रही है, पुलिस के संरक्षण में हो रही है, तो फिर इस प्रकार की एजेंसी IT Department या Enforcement Directorate के लोग ED के की कार्रवाई हु, हुई है और इसमें अकेले ED की कार्रवाई नहीं हुई, इन्होंने प्रमाण दस्तावेज प्रस्तुत किए हैं, तेरह हजार पेज के प्रमाण न्यायालय में प्रस्तुत हुए हैं। इनके दो दो सीनियर आईएएस अधिकारी सात सात महीने से जेल के अंदर हैं, जमानत नहीं होगी। अघोषित रूप से इनके डेढ़ डेढ़ सौ करोड़ की संपत्ति जब्त होती है और स्पष्ट रूप से कोयले का तो मामला बड़ा साफ है, यानी कोयले में पच्चीस रुपये प्रति टन लेने की शुरुआत कैसे हुई? जो डीओ ऑर्डर जारी होता है, डिस्पैच ऑर्डर जिसको कहते हैं कोयले की निकासी के लिए, हमने उसको ऑनलाइन किया था। सरकार के बदलते ही भूपेश जी के आते ही इसको ऑफलाइन कर दिया। लोगों को जाके वहां पे एप्लीकेशन लगाना पड़ता था और पच्चीस रुपया प्रति टन देना पड़ रहा है। और ये ऑफलाइन करने के सबूत के साथ ये तय हो गया कि नीतिगत फैसले जो किए गए हैं, डायरेक्टर अकेला निर्णय नहीं ले सकता जब तक मुख्यमंत्री का विभाग में मुख्यमंत्री का हस्तक्षेप नहीं होगा। तो इस प्रकार के corruption, नीति और नियत दोनों खराब है सरकार की, और इसलिए वो चाहे IT Department हो या ED हो, कार्रवाई कर रही है और प्रमाण के साथ दस्तावेज प्रस्तुत किया है। हाँ, सरकार को जमानत के प्रमुख लोगों को जमानत भी नहीं मिल पा रहा है।
Stay with the Times of India for news breaks, analysis, interviews, and events. We bring you stories from your neighborhood and from across the globe as well. Subscribe to our YouTube channel. Hit the like button and press the bell icon so you don't miss any of our videos.